नमस्कार, मैं Kailash sharma एक बार फिर उपस्थित हूं आपके सामने कक्षा 9 Manika Bhag 1 का आठवां पाठ लेकर, जिसका नाम है न धर्मवृद्धेषु वयः समीक्ष्यते। न यानी नहीं, धर्म वृद्धेषु धर्म ज्ञानियों में, अर्थात धर्म में बड़े या ज्ञान में बड़े लोगों में, वयः यानी उम्र अर्थात आयु, समीक्ष्यते समीक्षा की जाती है, अर्थात धर्म ज्ञानियों में आयु की समीक्षा नहीं की जाती। सरल शब्दों में कहें तो ज्ञान में श्रेष्ठ लोगों की अर्थात ज्ञानी लोगों की आयु नहीं देखी जाती। पाठ की शुरुआत होती है संवाद से। छात्राः छात्र कहते हैं, आचार्य नमामः, हे गुरुजी नमन करते हैं, प्रणाम करते हैं। आचार्य कहते हैं चिरम जीवत, चिरम मानी दीर्घ काल तक जीवित रहें, अर्थात दीर्घायु हों, चिरंजीव हों। यशस्विनः भवत, यशस्वी अर्थात प्रसिद्धि वाले, यश वाले हों, अर्थात यशस्वी हों, ऐसा आशीर्वाद देते हैं। छात्र कहते हैं अनुगृहीताः स्म, हम अनुग्रहीत हुए, हम धन्य हुए। तो राघव कहता है आचार्य हे गुरुजी, धर्म वृद्धः कः भवति, हे गुरुजी धर्म वृद्धः, ये धर्म वृद्ध कः भवति, कौन होता है? तो आचार्य कहते हैं भवान किम मन्यते, भवान यानी आप, किम क्या, मन्यते मानते हो, धर्म वृद्ध के बारे में आप क्या मानते हो, आप क्या सोचते हो। संवाद आगे बढ़ता है तो राघव चिंतयित्वा, चिंतयित्वा यानी सोच कर कहता है, हम्म, यह धर्मे वृद्धः, यह यानी जो, धर्मे धर्म में, वृद्धः बड़ा हो, जो धर्म में बड़ा हो वो धर्म वृद्ध है। तो आचार्य कहते हैं सत्यम, सही कहा, परंतु कस्तावत धर्मः, परंतु कस्तावत, कह प्लस तावत, तावत यानी तो, कह क्या है, धर्मः धर्म, तो ये धर्म क्या है? तो माधव कहता है अहम वदानि गुरुवर, हे गुरुजी अहम वदानि मैं बताऊं, धार्यते सह धर्मः, धार्यते जिसको धारण किया जाए, सह धर्मः वही धर्म है। अतः धर्मः नाम कर्तव्यम, इसलिए कर्तव्य का नाम ही धर्म है। अर्थात जो हमारा कर्तव्य है वही हमारा धर्म है। जैसे छात्र का धर्म है पढ़ना, अध्यापक का धर्म है पढ़ाना, एक ड्राइवर का धर्म है गाड़ी चलाना, तो जो हमारा कर्तव्य है वही धर्म है। आचार्य कहते हैं शोभनम, बहुत सुंदर, यह कर्तव्य परायणः गुणी च भवति तस्य आयुः न गण्यते। यह जो कर्तव्य परायणः जो कर्तव्य परायण होता है, अपना काम मन से करने वाला होता है, वह और गुणी गुणी व्यक्ति जो होता है, तस्य उस व्यक्ति की, उस ज्ञानी व्यक्ति की, उस गुणी व्यक्ति की आयु न गण्यते, आयु यानी उम्र न गण्यते, नहीं गिनी जाती। तो राघव कहता है तत्कथम, ऐसा कैसे, ऐसा कैसे हो सकता है कि ज्ञानी व्यक्ति की आयु नहीं गिनी जाती? तो गुरुजी कहते हैं, महाभारतात् गृहीताम इमाम कथाम पठत। महाभारतात्, महाभारत से गृहीताम ग्रहण की हुई, ली हुई, इमाम कथाम इस कहानी को पठत पढ़िए। यत्र जहां एकः द्वादश वर्षीय बालकः अष्टावक्रः राज्ञः जनकस्य सभासदान ज्ञानेन अजयत। यत्र यानी जहां, अर्थात इस कहानी में एकः द्वादश वर्षीय बालकः, एक बारह वर्ष का बच्चा, अष्टावक्रः, उस बालक का नाम क्या है? अष्टावक्र। अष्ट मानी आठ, वक्र मानी टेढ़ा। इस बालक का शरीर आठ जगह से टेढ़ा था, इसलिए इसका नाम रखा अष्टावक्र। तो इस अष्टावक्र ने राज्ञः जनकस्य, राजा जनक के सभासदान, सभासदों को, सभा में बैठे विद्वानों को ज्ञानेन अजयत, ज्ञान से जीत लिया। अजयत अर्थात जीत लिया, यानी उन सभासदों को अपने ज्ञान से हरा दिया। तो छात्र कहते हैं, धन्यम खलु भारतम, भारत देश धन्य है, महान है। यत्र बालाः अपि एवं ज्ञान वृद्धाः, जहां पर बालाः यानी बालक, अपि भी, एवं इस प्रकार के ज्ञान वृद्धाः ज्ञानी हैं। भारत देश महान है जहां पर बालक भी इस तरह के ज्ञानी हैं, यानी बालक भी ज्ञानी होते हैं। पाठ की शुरुआत होती है, बालः अष्टावक्रः मित्रैः सह क्रीडित्वा गृहं प्रत्यावृतः। बालः अष्टावक्रः, बालक अष्टावक्र, मित्रैः सह क्रीडित्वा, मित्रों के साथ खेलकर, गृहं प्रत्यावृतः, गृहं यानी घर को, प्रत्यावृतः लौट आया। अष्टावक्र अपने मित्रों के साथ खेलकर घर आया। सह जननीम अपृच्छत, सह यानी उसने, जननीम माता को, अपृच्छत पूछा, मातः हे माँ, क्वः आस्ते मम पिता, क्व यानी कहाँ, आस्ते हैं, कहाँ हैं, मम पिता मेरे पिता, मेरे पिताजी कहाँ हैं, इति ऐसा। सावदत, सा प्लस अवदत, सा मानी वह, अवदत यानी बोली। अष्टावक्र की माता बोली, जात, हे पुत्र, तव पिता राजर्षे जनकस्य सभां विद्वद्भिः सह शास्त्रार्थाय गतः आसीत्। तव पिता, तुम्हारे पिताजी, राजर्षे जनकस्य, राजर्षि जनक की सभाम, सभा में, राजर्षि अर्थात ऋषि और राजा, यानी जो राजा है और ऋषि भी है, ऐसा राजा जनक उसकी सभा में विद्वद भी सह विद्वानों के साथ शास्त्रार्थाय, शास्त्रार्थ के लिए गतः आसीत गए थे। तुम्हारे पिताजी विद्वानों के साथ शास्त्रार्थ करने गए थे, किंतु लेकिन अधुना यावत न प्रतिनिवृत्तः, अधुना यावत अब तक न प्रतिनिवृत्तः नहीं लौटे हैं। अहमपि चिंतातुरास्मि, अहमपि मैं भी चिंता आतुरा, चिंता से व्याकुल यानी अत्यधिक चिंतित अस्मि हूं। इदम निशम्य यह सुनकर अष्टावक्रः प्रत्यवदत, अष्टावक्र बोला, जननी, हे मां, अलम चिंतया चिंतया यानी चिंता से अलम बस करो यानी चिंता मत करो। श्वः प्रभाते एव अहम राजसभां गत्वा ज्ञास्यामि का वार्ता इति। श्वः यानी कल, प्रभाते सुबह, कल सुबह एव ही, कल सुबह ही अहम मैं राजसभां गत्वा राजसभा में जाकर ज्ञास्यामि पता करूंगा का वार्ता की क्या बात है। ऐसा ऐसा अष्टावक्र ने अपनी माता से कहा। ये इस कथा से संबंधित कठिन शब्दार्थ। माता वदत, माता प्लस अवदत, माता बोली, त्वम बालोसी, त्वम बालः असि, तुम बालक हो, राजसभायाम तव प्रवेशो न सुलभः। राजसभायाम राजा की सभा में तव प्रवेशो तुम्हारा प्रवेश न सुलभः, सुलभ यानी आसान, तुम्हारा प्रवेश करना आसान नहीं है। तत्र तव उपहासोपि संभाव्यते, तत्र यानी वहां राजसभा में तव तुम्हारा उपहासोपि, उपहासः प्लस अपि, उपहास यानी मजाक भी संभाव्यते संभावित है, अर्थात तुम्हारा मजाक भी उड़ाया जा सकता है। विलक्षण प्रतिभा संपन्नः सर्वशास्त्र पारंगतः अष्टावक्रः अभाषत। विलक्षण प्रतिभा संपन्नः, विलक्षण यानी अद्भुत, प्रतिभा यानी प्रतिभा, संपन्नः युक्त, अद्भुत प्रतिभा संपन्न यानी अत्यधिक प्रतिभा वाला, सर्वशास्त्र पारंगतः सभी शास्त्रों का ज्ञानी, अष्टावक्रः अष्टावक्र अभाषत बोला। मातः हे मां, मा भैषीः डरो मत, ईदृशीं तादृशीं वा आशंकां मा विधेहि, ईदृशीम ऐसी, तादृशीम वैसी, वा यानी या, आशंकाम शंका को, संदेह को, मा विधेही मत करो, तुम ऐसी वैसी शंका मत करो, कुछ नहीं होगा। अहम पित्रा सह क्षिप्रम आगमिष्यामि, अहम यानी मैं, पित्रा सह पिताजी के साथ, क्षिप्रम जल्दी ही, आगमिष्यामि आ जाऊंगा, तुम चिंता मत करो, मैं जल्दी आऊंगा। इत्युक्त्वा, इति प्लस उक्त्वा, इति मानी ऐसा, उक्त्वा यानी कहकर, ऐसा कहकर मात्रा अनुमतः, मात्रा मानी माता से, अनुमतः अनुमति पाया हुआ यानी अनुमति लिया हुआ, अष्टावक्रः अष्टावक्र राजसभाम गतः राजसभा में गया। माता से अनुमति लेकर अष्टावक्र राजा की सभा में गया। कथमपि सभायाम लब्ध प्रवेशः, कथमपि कैसे भी यानी जैसे तैसे, सभायाम सभा में, लब्ध प्रवेशः प्रवेश लब्धः, लब्ध मानी प्राप्त किया हुआ, जिसने प्रवेश प्राप्त कर लिया हो, अर्थात प्रवेश करके स राजानम सविनयम प्राणमत, स यानी उसने, राजानम राजा को, सविनयम विनम्रता पूर्वक, प्राणमत प्रणाम किया। सभा में प्रवेश करके उसने विनम्रता पूर्वक राजा को प्रणाम किया। तस्य वक्रदेहम वीक्ष्य, तस्य मानी उसके, अर्थात अष्टावक्र के, वक्रदेहम टेढ़े शरीर को, वीक्ष्य देखकर, सभा स्थिताः पंडिताः तारस्वरेण अहसन। सभा स्थिताः सभा में स्थित, सभा में बैठे हुए, पंडिताः विद्वान लोग, तारस्वरेण उच्च स्वर में जोर से, अहसन हंसने लगे। जब अष्टावक्र ने राजा जनक की सभा में प्रवेश किया तो सभा में बैठे ये विद्वान जोर जोर से हंसने लगे। क्यों? उसके टेढ़े मेढ़े शरीर को देखकर। इसका शरीर आठ जगह से टेढ़ा है, इसलिए इनका नाम रखा अष्टावक्र। ये बहुत विद्वान थे, तो इन्हें देखकर वहां के विद्वान लोग हंसने लगे। फिर क्या हुआ, आगे बढ़ते हैं। ये इस कथा से संबंधित कठिन शब्दार्थ। सभा में बैठे विद्वान हंसने लगे और बोले, एषः बालः अस्माभिः सह शास्त्रार्थम अपि करिष्यति। एषः बालः यह बालक, अस्माभिः सह हमारे साथ, शास्त्रार्थम अपि करिष्यति शास्त्रार्थ भी करेगा। शास्त्रार्थ यानी शास्त्रों पर चर्चा, वाद विवाद अर्थात डिबेट, अपि करिष्यति करेगा, ये हमसे शास्त्रार्थ भी करेगा। इति ज्ञात्वा ऐसा जानकर, ते वे, कौन? वे विद्वान, अन्योन्यम पश्यन्तः, अन्योन्यम अन्यः प्लस अन्यम एक दूसरे को, पश्यन्तः देखते हुए स्मितम अकुर्वन, स्मितम यानी मुस्कान, अकुर्वन किया, यानी एक दूसरे को देखकर मुस्कुराए। क्या सोचकर कि ये हमारे साथ शास्त्रार्थ भी करेगा, ऐसा सोचकर वे हंसे। तेषाम पंडितानाम चेष्टितम दृष्ट्वा, तेषाम पंडितानाम उन विद्वानों की चेष्टितम इस चेष्टा को, इस हरकत को दृष्ट्वा देखकर अष्टावक्रः उच्चैः हसितुम आरभत। अष्टावक्र ने उच्चैः जोर से हसितुम हंसना आरभतः आरंभ कर दिया, शुरू कर दिया। उन विद्वानों को देखकर अष्टावक्र भी जोर जोर से हंसने लगा। तम हसंतम विलोक्य सर्वे सभा स्थिताः विद्वांसः स्तब्धाः अभवन्। तम उसे हसंतम विलोक्य हंसता हुआ देखकर, यानी अष्टावक्र को हंसता हुआ देखकर सर्वे सभा स्थिताः विद्वांसः सभी सभा में स्थित विद्वान स्तब्धाः अभवन स्तब्ध हो गए, हक्के बक्के रह गए, चौंक गए कि ये क्यों हंस रहा है। राज्ञा हास्य कारणम पृष्टम, राज्ञा राजा के द्वारा हास्य कारणम हंसने का कारण पृष्टम पूछा गया। राजा द्वारा हंसने का कारण पूछा गया तो अष्टावक्र अवदत, अष्टावक्र बोला, राजन, हे राजा जी, मया श्रुतम आसीत, मया मेरे द्वारा श्रुतम आसीत सुना हुआ था, यद की। अष्टावक्र कहता है, हे राजा, मैंने सुना था कि। ये इस कथांश से संबंधित कठिन शब्दार्थ। अष्टावक्र आगे कहता है, भवतः राजसभा आत्मतत्वज्ञैः शास्त्र रहस्य वेदीभिः विद्वद्भिः अलंकृतास्ति। अष्टावक्र कहता है, मैंने सुना था कि भवतः राजसभा, आपकी राजसभा आत्मतत्वज्ञैः आत्मतत्व को जानने वालों से, शास्त्र रहस्य वेदी भी शास्त्रों के रहस्य को जानने वालों से, विद्वद भी विद्वानों से अलंकृतास्ति सुशोभित है। मैंने सुना था कि आपकी सभा में तो आत्मतत्व को जानने वाले, शास्त्रों के रहस्य को जानने वाले विद्वान बैठते हैं, किंतु सभां प्रविश्य पश्यामि, लेकिन सभा में प्रवेश करके देखता हूं यत कि एते पंडिताः मम वक्र देहम दृष्ट्वा हसन्ति। एते पंडिताः ये विद्वान लोग मम वक्र देहम दृष्ट्वा मेरे टेढ़े मेढ़े शरीर को देखकर हसंती हंसते हैं। अहमपि मिथ्या ज्ञान गर्वितान एतान दृष्ट्वा हसामि। अहमपि तो मैं भी मिथ्या ज्ञान गर्वितान झूठे ज्ञान से घमंड वाले यानी ज्ञान का झूठा घमंड करने वाले एतान इन विद्वानों को दृष्टवा देखकर हसामी हंसता हूं। तो मैं भी इन झूठे घमंडी विद्वानों को देखकर हंसने लगा हूं, यही कारण है।
सह पुनः अवदत, सह यानी वह कौन? अष्टावक्र पुनः अवदत आगे कहता है, राजन, हे राजा, पृच्छामि, मैं पूछता हूं, ननु अस्मिन, निश्चित रूप से, अस्मिन इस, निश्चित रूप से इस अस्थि रुधिर मांस मेदो भरिते चर्म वेष्टिते देहे किम अस्ति दर्शनीयम। अस्मिन इस अस्थि मानी हड्डी, रुधिर मानी रक्त अर्थात खून, मांस यानी मांस, मेदो भरिते चर्बी से भरे हुए, चर्म वेष्टिते चमड़ी से ढके हुए, देहे शरीर में, किम अस्ति क्या है, दर्शनीयम देखने योग्य। हे राजा जी, मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि इस हड्डी, रक्त, मांस, चर्बी और चमड़ी से ढके हुए शरीर में देखने योग्य क्या है? अगर देखना है तो आत्मा को देखो। सर्व साक्षी यानी सबका साक्षी, सबका गवाह, निर्लेपः दोष रहित, निर्दोष, नित्यः नित्य यानी हमेशा रहने वाले, निराकारः च, च मानी और, निराकारः निराकार अर्थात जिसका कोई आकार नहीं है, ऐसी आत्मा, आत्मा कथम न दृश्यते क्यों नहीं दिखाई दे रही है? आपके विद्वानों को मेरा शरीर दिखाई दे रहा है, लेकिन वो महान आत्मा इन्हें क्यों दिखाई नहीं देती? ये इस कथा से संबंधित कठिन शब्दार्थ। अष्टावक्र आगे कहता है, वदंतु भवन्तः, आप बताइए, किम वक्रे देहे आत्मा वक्रः भवति। आप बताइए कि वक्रे देहे टेढ़े शरीर में आत्मा वक्रः भवति, आत्मा टेढ़ी होती है। यदि नदी वक्रा किम तस्याः जलमपि वक्रम। यदि नदी वक्रा, अगर नदी टेढ़ी हो, किम तस्याः जलमपि, तो क्या उसका जल भी वक्रम टेढ़ा हो जाएगा? अगर शरीर टेढ़ा है तो इसका मतलब ये नहीं कि मेरी आत्मा टेढ़ी है या मुझे ज्ञान नहीं है। राज्ञः जनकस्य अनुमत्या, राज्ञः जनकस्य राजा जनक की अनुमत्या अनुमति से, आज्ञा से, अष्टावक्रः पंडितैः सह शास्त्रार्थम कृत्वा तान अजयत। अष्टावक्रः अष्टावक्र ने राजा जनक की अनुमति से अष्टावक्र ने पंडितैः सह उन विद्वानों के साथ शास्त्रार्थम कृत्वा शास्त्रार्थ करके तान उन्हें उन विद्वानों को अजयत जीत लिया, यानी उन विद्वानों को हरा दिया। अष्टावक्रस्य आत्मज्ञानम शास्त्र पांडित्यम बुद्धि पाटवम संयम आदि गुण जातम च निरीक्ष्य। अष्टावक्रस्य अष्टावक्र के आत्मज्ञानम आत्मज्ञान को, आत्मा संबंधी ज्ञान को, शास्त्र पांडित्यम और शास्त्रों से संबंधित ज्ञान को, बुद्धि पाटवम बुद्धि की चतुराई को, संयम आदि गुण जातम और संयम आदि गुणों के समूह को निरीक्ष्य देखकर राजर्षि जनकः राजर्षि जनक प्रभावितः भूत्वा प्रभावित होकर तस्मै निवेदितवान, उससे निवेदन किया। अर्थात अष्टावक्र की विद्वता को देखकर राजा जनक प्रभावित हुए और अष्टावक्र से निवेदन किया। बोले, भगवान, हे भगवान, अहम भवद दर्शनैः आत्मानं धन्यम मन्ये। अहम यानी मैं, भवद दर्शनैः, भवत प्लस दर्शनैः, आपके दर्शनों से आत्मानम स्वयं को, अपने आप को धन्यम मन्ये, धन्यम यानी धन्य, मन्ये यानी मानता हूं, अर्थात आपके दर्शन करके मैं धन्य हुआ, कृतज्ञ हुआ। ये इस कथा से संबंधित कठिन शब्दार्थ। राजा जनक आगे कहते हैं, इच्छामि भवद्भ्यः किंचित दातुम, इच्छामि चाहता हूं, दातुम देना, भवद्भ्यः आपको, किंचित यानी कुछ, मैं आपको कुछ देना चाहता हूं। अष्टावक्रः प्रत्यवदत, अष्टावक्र ने उत्तर दिया। अष्टावक्र बोले, यदि भवान इच्छति, अगर आप चाहते हो, तदा तो यद वस्तु भवतीयम अस्ति, यद मानी जो वस्तु भवदीयम आपकी अस्ति है, तत् मह्यम अर्पय, तत् मानी वह, मह्यम मुझे, अर्पय सौंप दीजिए। अगर कुछ देना चाहते हो तो ऐसी वस्तु दो जो तुम्हारी हो। तो राजा जनक कहते हैं, राज्यम अर्पयामि, अपना राज्य दे देता हूं। तो अष्टावक्र कहते हैं, राज्यम भवदीयम नास्ति, राज्य तो आपका नहीं है। एतत् वंश परंपरा प्राप्तम, एतत् मानी यह, अर्थात यह राज्य वंश परंपरा, वंश की परंपरा से प्राप्तम प्राप्त है। ये राज्य आपका नहीं है, ये तो आपको वंशानुगत मिला हुआ है। आपके दादा राजा थे, आपके पिताजी राजा हुए, अब आप राजा हो गए, तो आपके वंश से आपको मिला है, ये आपका नहीं है। तो राजा जनक कहते हैं, धनम ददामी, क्या धन दे दूं? तो अष्टावक्र कहते हैं, धनम भवदीयम नास्ति, धन भी आपका नहीं है। एतत् प्रजायाः सकाशाद आगतम, एतत् यानी यह धन प्रजायाः सकाशात, प्रजा के पास से, यानी प्रजा ने आपको टैक्स के रूप में, कर के रूप में दिया है, इसलिए ये आपके पास आया है, ये आपका नहीं है। तो आगे राजा जनक कहते हैं, शरीरम प्रयच्छामि, शरीर दे दूं, अपना शरीर आपको सौंप दूं। तो अष्टावक्र कहते हैं, आत्मा शरीरस्य अध्यक्षः न भवान, शरीरस्य अध्यक्षः यानी शरीर का अध्यक्ष अर्थात स्वामी, आत्मा आत्मा है, भवान न, आप नहीं हो। इस शरीर का मालिक आत्मा है, आप नहीं हो, इसलिए आप शरीर भी नहीं दे सकते क्योंकि ये आपका नहीं है। तो राजा जनक कहते हैं, स्वकीयम मनः समर्पयामि, अपना मन आपको सौंप दूं। तो अष्टावक्र बोले, अस्तु, ठीक है, इदम एवस्तु, यही सही है। दीयताम मे स्वमनः, दीयताम दे दीजिए, मैं मुझे, स्वमनः अपना मन। ये ठीक रहेगा, आप अपना मन मुझे दे दो। तो राजा जनक कहते हैं, भगवान, हे भगवान, दत्तम मया स्वमनः भवते। भवते मानी आपको दत्तम दे दिया है, मया मेरे द्वारा स्वमनः अपना मन, मैंने अपना मन आपको दे दिया है। ऐसा संकल्प कर लिया कि मैंने अपना मन आपको दे दिया। संप्रति अब आदिशतु माम राजकार्याय। संप्रति यानी अब, अर्थात मैंने अपना मन आपको सौंप दिया है, तो अब आदिशतु आदेश दीजिए, माम यानी मुझे, राजकार्याय राजकार्य के लिए आप आदेश दीजिए, अब मैं क्या कार्य करूं। तो अष्टावक्र कहता है, कथम भवान करिष्यति राजकार्यम। भवान यानी आप, कथम करिष्यति कैसे करोगे, राजकार्यम राजकार्य। आपने अपना मन मुझे दे दिया है, आप अब राजकार्य कैसे करोगे। भवतः मनः तु मम अधीनम। भवतः मनः तु आपका मन तो मम अधीनम मेरे अधीन है, मेरे वश में है, अतः आप राजकार्य कैसे करोगे। मनसा शून्यः भवान संकल्प विकल्पौ कर्तुम न अर्हति। मनसा शून्यम मन से शून्य, अर्थात बिना मन वाले भवान यानी आप संकल्प विकल्पौ सोच विचार कर्तुम करने के लिए न अर्हति योग्य नहीं हो। आपका मन मेरे वश में है, अतः आप सोच विचार कैसे करोगे कि मैं क्या काम करूं क्या नहीं करूं, मेरे पास क्या विकल्प है क्या नहीं है, ऐसा आप सोच भी नहीं सकते, तो राजकार्य कैसे करोगे। जनकः तो राजा जनक आत्मगतम अपने आप से कहते हैं, कीदृशीम दशाम प्राप्तो हम, कीदृशीम दशाम कैसी दशा को प्राप्तो हम, प्राप्तः अहम, अहम यानी मैं, प्राप्तः प्राप्त हो गया हूं, मैं कैसी दशा को प्राप्त हो गया हूं यानी मेरी क्या दशा हो गई है। शांते मनसी अपूर्वा आनंदानुभूति ही, शांते मनसी मन के शांत होने पर, अर्थात जब अष्टावक्र ने कहा कि आप कुछ नहीं सोच सकते, कुछ नहीं कर सकते, तो राजा जनक शांत बैठते हैं कि अब कुछ नहीं सोचना, बिल्कुल रिलैक्स हो जाते हैं। और थोड़ी देर बाद कहते हैं, ओहो, मन के शांत होने पर कैसी अपूर्व आनंद की अनुभूति हो रही है, कितना आनंद आ रहा है। तो जब मन शांत होता है तो अपूर्व आनंद की प्राप्ति होती है। तो ऐसा सोच रहे थे, फिर सोचते हैं, परम लेकिन कथम लौकिकम व्यवहारम करोमि। कथम यानी कैसे, लौकिकम व्यवहारम लौकिक व्यवहार अर्थात सांसारिक कार्य, करोमि करूंगा, मैं कुछ सोच नहीं सकता तो मैं अपने काम कैसे करूंगा। राजा जनक आगे कहते हैं, न कर्तुम समर्थोस्मि चर्चाम विचारम, न यज्ञम न दानम न मानम विहारम। प्रकुर्याम कथम पालनम में प्रजायाः, क्षणो नास्ति लभ्यो यदा कल्पनायाः। इसका अन्वय है अहम चर्चाम विचारम च कर्तुम समर्थः न अस्मि। अहम यानी मैं, चर्चाम विचारम, चर्चा और विचार, च मानी और, कर्तुम समर्थः न अस्मि, कर्तुम यानी करने में समर्थ नहीं हूं। अर्थात मैं न तो चर्चा कर सकता हूं और न ही विचार कर सकता हूं। न यज्ञम न दानम न मानम विहारम च कर्तुम समर्थ अस्मि। मैं न तो यज्ञ कर सकता हूं, न दान कर सकता हूं, न किसी का मान सम्मान कर सकता हूं, न विहारम यानी घूम सकता हूं। इनमें से किसी काम को करने में मैं समर्थ नहीं हूं। यदा कल्पनायाः क्षणः लभ्यः न अस्ति, यदा जब कल्पनायाः कल्पना का, कल्पना करने का क्षणः अपि एक पल भी लभ्यः न अस्ति प्राप्त नहीं है, तदा तो मैं मेरी प्रजायाः पालनम प्रजा का पालन कथम प्रकुर्याम कैसे करूंगा। मेरे पास कल्पना करने के लिए क्षण भर नहीं है तो मैं अपनी प्रजा का पालन कैसे करूंगा। इस श्लोक का अर्थ है, मैं चर्चा और विचार करने में असमर्थ हूं। न यज्ञ, न दान, न मान सम्मान, न घूमना फिरना आदि करने में समर्थ हूं। जब कल्पना के लिए पल भर का समय नहीं है तो मैं अपनी प्रजा का पालन कैसे कर पाऊंगा। ये बात राजा जनक अपने मन ही मन में कहते हैं। प्रकाशम अब प्रकट रूप में कहते हैं, अब बोल कर कहते हैं, भगवान, हे भगवान, अर्थात हे अष्टावक्र, मम मार्गदर्शनम क्रियताम, मम यानी मेरा, मार्गदर्शनम मार्गदर्शन, क्रियताम कीजिए, मुझे समझाइए, मुझे बताइए। भवान एव मे गुरुः, भवान एव आप ही, मे गुरुः मेरे गुरु हैं, आप ही मेरे गुरु हैं, बताइए कि मैं क्या करूं। पादयोः पतति, पादयोः यानी चरणों में, पतति गिर जाते हैं। राजा जनक अष्टावक्र को प्रणाम करते हैं और कहते हैं, गुरुजी आप ही बताइए मैं क्या करूं। तो जब राजा जनक प्रणाम करते हैं तो प्रीतः अष्टावक्रः तम बहुविधम ज्ञानम आत्मतत्त्वं च बोधयति। प्रीतः प्रसन्न, अष्टावक्रः अष्टावक्र, अष्टावक्र प्रसन्न होकर के तम उनको, किसको, राजा जनक को, बहुविधम ज्ञानम, बहुविधम अनेक प्रकार के, ज्ञानम यानी ज्ञान को, आत्मतत्त्वं च आत्मा संबंधी ज्ञान को, बोधयति बोध कराते हैं, समझाते हैं। अत उच्यते अतः उच्यते, इसलिए कहा गया है, न धर्म वृद्धेषु वयः समीक्ष्यते। न धर्म वृद्धेषु, धर्म वृद्धेषु यानी धर्म ज्ञानियों में, अर्थात ज्ञान में बड़े लोगों में, वयः उम्र न समीक्षते, नहीं समीक्षा की जाती, अर्थात ज्ञान में श्रेष्ठ लोगों की आयु नहीं देखी जाती कि कौन छोटा है कौन बड़ा है। जिसके पास ज्ञान अधिक है वही बड़ा होता है, वही महान होता है। ये इस कथा से संबंधित कठिन शब्दार्थ। तो ये था पाठ न धर्म वृद्धेषु वयः समीक्ष्यते। इस पाठ से संबंधित कोई भी प्रश्न हो तो कृपया कमेंट्स में लिखकर अवश्य पूछें। धन्यवाद।